गुद आ फिशुल,"डेरिवेटिव पर्याइक है यह कंटीनिव कर दैं लास्ट जड़ा है अपने फॉक्ष्र सीगा और डेरिवेटिव सीगा पैरमेटरिक एक्वेशिन दैप्रा में से कि अपने एक नेटको यह अलग फंक्षिन दित्त आ होंदा से गा एक्स जड़ी है अलग function धित्ता हो दिफ़ेंगर ने कि जड़ों करना होबने को derivative of function with respect to another function मतलब एक देदा फंक्शन दा डेरिवेटिव करना है विद रिस्पेक्ट टू अन्हदर फंक्शन तदो अपा क्यमे करना रहे इदे विच तो नो अपने को स्पैशल देख के ही पता लाजाए करो कि ए टाइप है क्यों को करें लिख्या होगा कि डिफ्रेंशियेट करो इस फ दुझ्यनो अपा यू माला लाए ठीक है जी इज फर्स्ट अल नो वाई तो दुझ्यनो यू इदा डैरिवेटिव ते यू जड़े फंक्शन मनांगे ए जड़े फोर्म दोना दा सेम होगा जी मैर थीटा दी फोर्म चे ता आभी थीटा दी फोर्म चेश्या ता अभी थी से स्क्र एब दी गेवन अपन मनेसफ ठीटा दी हुझ्यी खेए it, कि आप दीवैइअर यू सुषा हो है गउ्य ए ज़े हुझ्या थी ई्टा घया होगा थे इड़ेगा करना की है तो डी वाई उप्हॉण डीडियो तुछ कि अपाइफ दी वाई पाऊन डीवाई अपने किसमें काइंगे यवाई अपने को एक फंक्शन दिता होगा अधरी विद रिश्पक्टु दुछ्छे फंक्शन आपने कहाँ अपने कुछ फंक्शन य पिर फंक्शन नी उमनना इए इज़ है इज़ है करना इज दिए अधरिवेटिव इंडिविशन करना इज दिए फंक्शन होगा फिर एंड ची दोनों आप पसे टोइड कर न रहे similarly differentiate sin inverse x upon 1 by x this kare with this back to ten inverse xr ने तहिए ता हिदा मैं derivative करना इनो हमाई इन्नम J तोड कि ना अपने को यह माल लिया तोंगा न जुदह फेंसलों चलुदा पह सीमश्क मैं result तो दोनों आपको करा दाँगे तो आपने को लहें दीवाइब डीक्स होजी होगा तो आहांस वालिगां similarly यह का कोश्चन है differential sine square X with respect to E the power cos X करना सिकर आए इधा की करना है आपने को Y माल लेया इन depends यू माल लेया इधा derivative to dx कर लेया, इधा derivative to dx का लेया, फिर इधा derivative to dx लेख से du by dx दोनों आपछे की कर लेया, divide कर लेया गोदर ड़िवेटिव करना है तो यूदर ड़िवेटिव करना है फिर दोनों एट दिव चाप पशी कि करा दना है डिवाइड करा दना है ठीक है थी एकसे तो नों मैं पेज रहा है तो वो कर लें सॉल्ब ओकी थेंक